अस्सलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ शेर करने जारी हूँ एक यूनिक रेसिपी दो केले और दो पराठो का जुटो होता है लगबग दो पराठो के बराबर के डो से आप इसकी एक बहुत अमेजिंग रेसिपी बनाएंगे अक्सर घर में बच्चे केले और रबडी जैसी हेली चीजे खाने में बहुत ही नखरे करते हैं बहुत गुरेस करते हैं इसी चीजों से तो मैंने एक यूनिक रेसिपी आपके साथ शेर करने की सोची जिसमें आप रबडी और केले दोनों डाल सकते हैं और बच्चे से बहुत शौक से भी खा सकते हैं आप इसे ट्फिन मे मूथा जाता है नमक और तेल डालकर हमने उसे रेडी कर लिया था सबसे पहले हम एक बोल तयार करेंगे एक पराँठे की बराबर लगबर और हम उसकी एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे रोटी बेलते वक्त आप धियान रखें कि रोटी थोड़ी सी पतली हो बहुत मोटी रोटी हमको यहाँ पर नहीं बेलनी है तो हम इसकी रोटी तयार कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं आप रोटी तयार हो गई है इस रोटी को हमने तवे में ट्रांसफर कर लेना है क्योंकि अगर हम इसे रेडी करने के बाद तवे में डालेंगे तो फिर तूटने का खतरा रहता है यहाँ पर जो हमारा केला है हम उसे छी लेंगे आप देख सकते हैं कोई भी मैंने खास सामान नहीं लिया है और हेंड पू हेंड सब सामान रेडी हो रहे हैं और उसके हम थीक तो पर पर जालेंगे और उसे हमने डाल देना है और इसके राउंड शेप में भी रख सकते हैं लेकिन पराठे को फोल्ड करने में परिशानी नहीं होगी और उपर से हम इसके डालेंगे रबडी रबडी ये मैंने रेडिवेट मंगाई थी आप इसे घर पर भी बना सकते हैं अगर आप चाहते हैं होमेड रबडी की रेसिपी मैं आपको दूँ तो आप मुझे कमेंड बोक्स में बता सकते हैं इंशालला आपके साथ शेयर करूंगी तो यहां पर हमने रबडी डालने के बाद इसमें थोड़ी से किश्मिश और कटे हुए अखरोट इसमें एड़ कर दिये थे नहीं क्योंकि हमने इस पर सुका आटर लगाया है तो बाद में इसकी निकलने का डर रहेगा तो इसलिए मैं इस पर पानी लगाया है आप देख सकते हैं मैं इस अच्छी तरह से बंद कर दिया है इस कार शेप में हमारा रेडी हो चुका है अब हम इसे बनाएंगे तो यहा आप रिफाइंट ओय लगा सकते हैं या फिर मखन भी आप इस पर लगा सकते हैं लेकिन देशी घी से यह जादा अच्छा लगेगा अब हम इसकी साइट चेंज करेंगे और यही पर हम इस पर लगाएंगे देशी घी तो घी आप अच्छे से लगाएं कंजूसी ना करें औ और नीजे फ्रेम को आप धियान रखें कि बिल्कुल हमें लो रखना है क्योंकि हमें इससे पकाना है नहीं तो यह उपर से पक जाएगा इस पर अच्छे से निशान आ जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्छा रह जाएगा तो आप देख सकते हैं एक साइट से थोड़ अंबल रिक्वेस्ट है कि अगर आपको में रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किये बिना नहीं जाएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए मेरी होसला अफजाई कीजिए तो यहां पर आप देख सकते हैं सब्सक्राइब करेंगे ताकि इसका टेस्ट और जादा इन्हेंस हो जाए तो यह देखिए हनी हमारा हमने इस पर डाल दिया है बहुत ही यह टेस्टी बना है आप इसे घर पर ट्राइ कीजिए और अपनी फेमिली के साथ इंजोई कीजिए कैसी लगी रेसिपी मुझे कमें इन्बोक्स में बताइए अपनी फेमिली को आप इसे बनाकर खिलाएए आपके बच्चों को बड़ों को यह सभी को बहुत पसंद आएगा और मुझे दीजिए इजादत अल्ला हाफिज